हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे पालतू जानवरों के नाम इंग्लिश और हिंदी में पिक्चर्स के साथ। गाय। गाय को इंग्लिश में कहते हैं काउ। काउ मतलब गाय। ये है भैंस। भैंस को इंग्लिश में कहते हैं बफलो। बफलो मतलब भैंस। बच्चों इसे कहते हैं बकरी। बकरी को इंग्लिश में कहते हैं गोट। गोट मतलब बकरी। ये है कुत्ता। कुत्ते को इंग्लिश में कहते हैं डॉग। डॉग मतलब कुत्ता। कुत्ते का बच्चा। कुत्ते के बच्चे को इंग्लिश में कहते हैं पपी। पपी मतलब कुत्ते का बच्चा। ये है खरगोश। खरगोश को इंग्लिश में कहते हैं रैबिट। रैबिट मतलब खरगोश। इसे कहते हैं भेड़। भेड़ को इंग्लिश में कहते हैं शीप। शीप मतलब भेड़। इसे कहते हैं घोड़ा। घोड़े को इंग्लिश में कहते हैं हॉर्स। हॉर्स मतलब घोड़ा। ये है घोड़ी। घोड़ी को इंग्लिश में कहते हैं मैं। मैं मतलब घोड़ी। ये है गधा। गधे को इंग्लिश में कहते हैं डोंकी। डोंकी मतलब गधा। ये है ऊंट। ऊंट को इंग्लिश में कहते हैं कैमल। कैमल मतलब ऊंट। इसे कहते हैं बिल्ली। बिल्ली को इंग्लिश में कहते हैं कैट। कैट मतलब बिल्ली। ये है बिल्ली का बच्चा। बिल्ली के बच्चे को इंग्लिश में कहते हैं किटन। किटन मतलब बिल्ली का बच्चा। ये है सुआ। सुआ को इंग्लिश में कहते हैं पिग। पिग मतलब सुआ। ये है मुर्गा। मुर्गे को इंग्लिश में कहते हैं कॉक। कॉक मतलब मुर्गा। ये है मुर्गी। मुर्गी को इंग्लिश में कहते हैं हेन। हेन मतलब मुर्गी। ये है मुर्गी का बच्चा। मुर्गी के बच्चे को इंग्लिश में कहते हैं चिक। चिक मतलब मुर्गी का बच्चा। ये है सांड। सांड को इंग्लिश में कहते हैं बुल। बुल मतलब सांड। ये है चूहा। चूहे को इंग्लिश में कहते हैं रैट या फिर माउस। ये है बत्तख। बत्तख को इंग्लिश में कहते हैं डक। डक मतलब बत्तख। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।